ChalChitra Abhiyaan की और वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को दबाएं। हमारे अभियान का सहयोग करने के लिए वीडियो की डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर जाएं।
सरकार को क्या बताया जाए सर? प्रधानमंत्री जी ने कहा कि शिक्षा मित्रों की समस्या मेरी समस्या है।
पिछले चुनाव के समय।
पिछले चुनाव में उन, उन्होंने एजेंडा में रखा कि जो कमी रह गई है उसको पूरा करके हम आपको सहायक अध्यापक बना देंगे, लेकिन इन्होंने इतना छलावा किया कि दो साल में 1200 शिक्षा मित्रों को बलि का बकरा बनाकर मौत के घाट उतार दिए और जो बचे वो भी मौत के घाट उतर जाएं।
है और सरकार यहाँ पे तमाम प्रकार की सबका साथ सबका विकास और न जाने कौन कौन से नारा लगा रही। जबकि सर मैं बताऊं इकतीस हज़ार संख्या में हमारी बाईस हज़ार महिलाएं हैं, बाईस हज़ार महिलाएं हैं।
बाईस हजार महिलाएं।
मोदी जी महिला बचाओ महिला बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ की बात करते हैं, लेकिन बाईस हज़ार महिलाओं को न जाने उनका परिवार आठ हज़ार सात सौ सत्तर में कैसे चल रहा है।
gorakhpur न्यूज लाइन और ChalChitra Abhiyaan की ओर से आप सभी लोग का स्वागत है। हम लोग आज मौजूद हैं प्रेमचंद पार्क में, आ, जो कि एक बहुत ही ऐतिहासिक स्थान है। आ, महान कथाकार प्रेमचंद जी यहाँ पर पाँच वर्षों तक, ये जो सामने दिख रहा है जो भवन है, वो उनका निवास स्थान रहा है। gorakhpur में वो सहायक अध्यापक होकर 1916 में यहाँ पर आए थे और फिर 1921 तक रहे यहाँ पर। इस दौरान उनकी बहुत सारी हिंदी में जो कहानियाँ हैं और उपन्यास हैं वो सबसे पहले gorakhpur में ही प्रकाशित हुए। तो आज हम यहाँ पर मौजूद हमारे साथ शिक्षा विभाग के विभिन्न योजनाओं के अंतर्गत काम करने वाले शिक्षा मित्र, अनुदेशक और शिक्षा प्रेरक हम लोग के साथ मौजूद हैं, जो कि इस पूरे कई वर्षों से अपने अपनी स्थिति को लेकर, बेहतर वेतनमान को लेकर और उनको समायोजित और अस्थायी करने को लेकर वो आंदोलन चलाते रहे हैं। तो हम आज आप लोगों से जानने की कोशिश करेंगे कि उनकी समस्याएं क्या है।
बारह सितंबर 2015 को हाई कोर्ट द्वारा हमारा समायोजन निरस्त हो गया। पुनः हम लोग बहाल किए गए सरकार की अपील द्वारा और लगभग तीन साल की सेवा करने के बाद हमको पैंतीस हज़ार रुपया पैंतीस हज़ार रुपया मिलता था। पच्चीस जुलाई 2017 को हमारा समायोजन रद्द हो गया और आज बद से बदतर स्थिति है।
पूरे प्रदेश में कितने शिक्षा मित्र ऐसे होंगे जिनका समायोजन रद्द हुआ है?
जी, एक लाख सैंतीस हज़ार, एक लाख सैंतीस हज़ार शिक्षा मित्रों का समायोजन हो चुका था और जिनका रद्द हो चुका है।
आज आप लोग का मानदेय कितना मिलता है?
इस समय दस हज़ार रुपया मिल रहा, वो भी आठ आठ महीने सात सात महीने हो जा रहे हैं, मानदेय समय से नहीं मिल पा रहा है। सबके बच्चों की फीस है, पढ़ाई का फीस है, खर्चा है, मतलब नहीं चल पा रहा है। इसी अवसाद में आकर के पूरे उत्तर प्रदेश में लगभग बारह सौ शिक्षा मित्र लगभग आत्महत्या या कर चुके हैं।
ये जब से समायोजन रद्द हुआ तब से 1200 शिक्षा मित्रों की मौत हुई है।
जी, जब से जब से रद्द हुआ समायोजन तब से बारह सौ लगभग पूरे प्रदेश में मौतें हो चुकी हैं और gorakhpur जनपद में ग्यारह मौतें हो चुकी हैं।
ये बहुत ही मतलब हैरत अंगेज़ सूचना है कि ये हिला देने वाली सूचना है कि समायोजन रद्द होने के बाद 1200 शिक्षा मित्रों की सदमे से या आत्महत्या से मौत हो चुकी है, आप लोग बता रहे हैं, जिसमें gorakhpur मंडल में 11 लोग की है। इतना बड़ा मुद्दा है gorakhpur जनपद में, इतना बड़ा मुद्दा है, लेकिन अभी ये आ, मीडिया में और दूसरे जगहों पर जितना इसको तवज्जो मिलनी चाहिए वो नहीं मिलती है।
gorakhpur जनपद में सर।
तो क्या सरकार ने पूरी तरह से आप लोगों की बात मानने से इनकार कर दिया
सरकार को क्या बताया जाए सर? प्रधानमंत्री जी ने कहा कि शिक्षा मित्रों की समस्या मेरी समस्या है।
पिछले चुनाव के समय?
पिछले चुनाव में उन, उन्होंने एजेंडा में रखा कि जो कमी रह गई है उसको पूरा करके हम आपको सहायक अध्यापक बना देंगे, लेकिन इन्होंने इतना छलावा किया कि दो साल में 1200 शिक्षा मित्रों को बलि का बकरा बनाकर मौत के घाट उतार दिए और जो बचे वो भी मौत के घाट उतर जाएंगे।
तो अभी जो फिर से जब शिक्षकों की नियुक्ति हुई है उसमें कहा गया कि शिक्षा मित्रों को वेटेज दिया जाएगा और उनको मौका दिया जाएगा, तो उसमें क्या सरकार ने जो कहा था उसका पालन किया?
सर बिल्कुल नहीं किया।
जी, क्या किया उसमें?
अड़सठ हज़ार पाँच सौ शिक्षक भर्ती में पहले सरकार ने कहा कि हम तीस तैंतीस पे जो है कि भर्ती करेंगे और जैसे ही परीक्षा हो जाती है, परीक्षा होने के उपरांत तुरंत इन्होंने जो कि चालीस पैंतालीस पे जीओ जारी करके भर्ती किया, Cut off merit.
चालीस पैंतालीस का cut off merit।
और उसके बाद उनहत्तर हज़ार जो वैकेंसी आई, इसमें इन्होंने शासन ने कहा कि हम जीरो जीरो कट ऑफ पर जो है कि पासिंग मार्क्स पर जो है कि भर्ती करेंगे। और जैसे ही परीक्षा होती है उसके अगले दिन जो है कि इन्होंने साठ पैंसठ जो है पासिंग मार्क्स निर्धारित कर दिया। और इस इस ये षड्यंत्र रच करके सर ये जो है कि शिक्षा मित्रों को एक बाहर करने का ये जो है।
और हमारा 2001 से जो है मैं कार्यरत हूँ और हमारा समायोजन हुआ सर, उसमें हमारी हम लोगों की क्या गलती है बताइए कि हम लोग चालीस हज़ार जो है वेतन पा करके या दस हज़ार रुपये में अपना जीवन यापन कर रहे हैं। समान कार्य समान वेतन हम लोग आज तक पैसा जब कम मिलता था, बाईस सौ पचास से मेरी नियुक्ति हुई थी और तब से लेकर हम लोग साढ़े तीन तीन सौ चार चार सौ बच्चे हमारे विद्यालय में हो रहते थे और सिर्फ दो शिक्षा मित्र, पूरा दस से चार विद्यालय चलता था। हम लोग दिन भर काम करते थे, जबकि हम लोगों को अठारह उन्नीस साल की उम्र में हम लोगों की नियुक्ति हो गई थी। स्वर्णिम अवसर था पढ़ने लिखने का, वो हमारा स्वर्णिम अवसर छीन के हमने इस शिक्षा विभाग को दिया और आज इसी आस में हम लोग जी रहे थे, आज नहीं तो कल हो जाएगा। और जब हम लोगों का समायोजन हो गया तो आज हम लोगों का निरस्त कर दिए। काम करने के लिए हम लोग ठीक हैं, आज भी ठीक हैं, लेकिन पैसे पाने के लिए हम लोग बेकार, हम लोगों के अंदर योग्यता ही नहीं है, जबकि हम लोग सारी योग्यता है, हम लोग M A B Ed B T C सब कुछ है हम।
अब हम लोग बात करेंगे अपने शिक्षा प्रेरक से, जो कि अपने गाँव में साक्षरता अभियान को गति पहुंचाने का काम करते हैं और काफ़ी वर्षों से आप लोग काम कर रहे हैं और पूरे प्रदेश में डेढ़ लाख से ज़्यादा संख्या होगी। आप बताइए कितने पूरे प्रदेश में कितने शिक्षा प्रेरक हैं और आप लोगों की नियुक्तियां कब हुई और आपसे कौन सा काम लिया जाता है,
पूरे उत्तर प्रदेश की बात करें तो सवा लाख शिक्षा प्रेरक हैं और आठ साल हमसे काम लिया गया साक्षर भारत मिशन के अंतर्गत। पंद्रह वर्ष से ऊपर के जो भी लोग निरक्षर रह गए किसी भी कारण से, उनको पढ़ा लिखा कर साक्षर करने का दायित्व केंद्र सरकार ने हमें दिया था। और इस महंगाई के ज़माने में मात्र दो हज़ार रुपये के अल्प मानदेय पर हम लोगों से आठ साल तक काम लिया गया।
कब से कब तक ये
ये दो हज़ार ग्यारह से, दस ग्यारह से और इकतीस मार्च 2018 तक। आठ साल काम लेने के बाद 31 मार्च 2018 को हमारी संविदा समाप्त करके और हमारा 50 महीने का मानदेय मात्र दो हज़ार रुपये मिलने वाला मानदेय भी सरकार ने नहीं दिया और हम लोगों की नौकरी सेवा समाप्त कर दी।
ये बताइए कि जब ये संविदा समाप्त हुई तो क्या उसके पहले सरकार ने आप लोगों से बात करी थी या सूचना दी थी कि हम अब इसको इस साक्षरता मिशन को आगे नहीं ले जाएंगे या इसकी अब कोई ज़रूरत नहीं है?
सरकार ने तो अपना मुंह मोड़ लिया था पहले ही, वो बात ही नहीं करना चाहते थे। और जब हम लोगों ने काफ़ी प्रयास किया, लाखों की संख्या में डीएम से लेकर विधायक, सांसद, मंत्री, प्रधानमंत्री, मुख्यमंत्री सबको हमने राष्ट्रपति तक को ज्ञापन दिया और हज़ारों लोगों की मौतें भी हुई। और जब हम लोगों ने आ, अपना ज्ञापन देते देते परेशान हो गए, थक गए हो, कोई सुनवाई नहीं हुई। पाँच सितंबर को हम लोगों ने विधानसभा के सामने शांतिपूर्वक प्रदर्शन करने का फैसला लिया और पचासों हज़ार की संख्या में शिक्षा प्रेरक वहां पहुंचे और इस सरकार ने इतनी बेरहमी से लाठीचार्ज किया कि हजारों की संख्या में शिक्षा प्रेरक घायल हुए, किसी का सर फूटा, किसी का पैर टूटा और बड़ी बुरी दशा कर दी। मार मार के वहां पर पुलिस वालों ने शिक्षा प्रेरकों को एक तरह से इतना प्रताड़ित किया जिसकी कोई सीमा नहीं है।
अब उसी तरह की स्थिति में हम लोग के साथ शिक्षा अनुदेशक हैं, आप लोगों को भी काफ़ी कम वेतन मिल रहा है, जबकि केंद्र सरकार के वेतनमान की जो सातवें वेतनमान की जो कमेटी है उसने अनुशंसा की है कि अठारह हज़ार रुपये से किसी भी कर्मचारी को कम नहीं मिलना चाहिए महंगाई को देखते हुए। तो आप बताइए कि आप लोगों से क्या काम लेती है सरकार स्कूलों में और और आप लोगों को कितना मानदेय मिलता है?
सर, एक जुलाई 2013 को उत्तर प्रदेश के तेरह हज़ार सात सौ उनहत्तर विद्यालय में इकतालीस हज़ार तीन सौ सात अनुदेशकों की नियुक्ति होती है सात हज़ार के मानदेय पे। चूँकि उस समय छठ छठवां वेतनमान चल रहा था और उसका न्यूनतम सात हज़ार था, इसलिए हम लोग को सात हज़ार पे नियुक्ति हुई थी। उसके बाद लगातार हम लोग का आंदोलन जारी रहा और सत्ताईस मार्च 2017 को भारत सरकार ने हम लोग के मानदेय को आठ हज़ार चार सौ सत्तर रुपया से बढ़ाकर सत्रह हज़ार रुपया कर दिया। पंद्रह मई 2017 को मिनट्स भी जारी हो गए। यहाँ तक कि उन्नीस मई 2017 को भारतीय जनता पार्टी के ट्विटर हैंडल पर मुख्यमंत्री जी ने सत्रह हज़ार देने की घोषणा भी की और लगातार हम लोग का आंदोलन जारी रहा। और मैं आपको बताऊं, एक जून 2018 को इटावा की रैली में, तीन जून और 2018 को भदोही की रैली में और 23 जुलाई 2018 को हाथरस की रैली में माननीय मुख्यमंत्री जी ने कहा कि हम अनुदेशकों के मानदेय को बढ़ाने जा रहे हैं। और इस मानदेय को लेकर मैं स्वयं, मैं प्रदेश अध्यक्ष अनुदेशक संघ का हूं, मैं स्वयं उनतालीस बार माननीय मुख्यमंत्री जी से gorakhpur से लेकर लखनऊ तक मिला, महामहिम राज्यपाल जी से तीन बार मिला, भारत सरकार के प्रधानमंत्री जी को दो बार हमने पत्राचार के माध्यम से सूचना दी, भारत सरकार के महामहिम राष्ट्रपति को सूचना दी, लेकिन इसके बाद भी उत्तर प्रदेश की सरकार आठ हजार चार सौ सत्तर रुपया के अल्प मानदेय पे हम लोग से काम ले रही है। मैं पूछना चाहता हूं भारत सरकार के प्रधानमंत्री जी से और उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री जी से कि आपके सांसद और विधायक और आपके मंत्री आठ हजार सात सौ सत्तर रुपया में यदि जीवन यापन कर सकते हैं तो हम लोग भी कर सकते हैं, लेकिन उनको डेढ़ से दो लाख, तीन तीन लाख और तमाम प्रकार की सुविधाएं हैं। आप बताइए कि आठ हजार सात सौ सत्तर रुपया में हमारा परिवार इस महंगाई के दौर में, जबकि सातवें वेतन आयोग में मिनिमम अट्ठारह हजार का वेतनमान की बात है और अभी श्रम विभाग की जो नोटिस आई है उसमें चौबीस हजार न्यूनतम वेतनमान की बात है, लेकिन उत्तर प्रदेश की सरकार भारत सरकार के पैसे देने के बावजूद भी भारत सरकार ने अपने हिस्से की साठ प्रतिशत राशि उत्तर प्रदेश सरकार को 2017 में 15 मई को दे दी। उसके बाद भी उत्तर प्रदेश की सरकार आठ हजार चार सौ सत्तर रुपया में हम लोगों से काम ले रही है।
तो आप बता रहे थे कि आप लोगों का जो वेतन होता है उसमें केंद्र का भी अंश होता है और और प्रदेश सरकार का भी अंश होता
साठ प्रतिशत केंद्र का, चालीस प्रतिशत। अरे ग्यारह अनुदेशक आत्महत्या कर चुके हैं
है। अच्छा, आप, आपके यहाँ भी आत्महत्या और सब
जी, ग्यारह अनुदेशक आत्महत्या कर चुके हैं। इलाहाबाद, भदोही, बांदा। अभी बांदा का तो सर पिछले ही महीने में हुआ है। और, और तो और बताऊं सर, ये चुनावी मौसम है, इसमें भी चार से पाँच महीने से हम लोग का मानदेय नहीं मिल रहा है। और सरकार यहाँ पे तमाम प्रकार की सबका साथ सबका विकास और न जाने कौन कौन से नारा लगा रही। जबकि सर मैं बताऊं, इकतीस हजार संख्या में हमारी बाईस हजार महिलाएं हैं, बाईस हजार महिलाएं हैं।
बाईस हज़ार महिलाएं हैं।
मोदी जी महिला बचाओ, महिला बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ की बात करते हैं, लेकिन बाईस हजार महिलाओं को न जाने उनका परिवार आठ हजार सात सौ सत्तर में कैसे चल रहा है। ये मोदी जी से मैं पूछना चाहता हूं, माननीय yogi जी से पूछना चाहता हूं, आप भी अपने सांसद विधायकों का आठ हजार चार सौ सत्तर रुपया कर दीजिए, हम भी तैयार हो जाएंगे, हम निःशुल्क सेवा देने को तैयार हो जाएंगे यदि आप भी अपने सांसद विधायकों का मानदेय आठ हजार सात हजार कर दीजिए।
तो अब इस चुनाव में जब अब lok sabha चुनाव होने वाला है, और चुनाव तो लोकतंत्र में ये भी एक माध्यम होता है कि अपने मुद्दे और अपनी मांग को ले जा सके। तो आप अभी इतनी बड़ी संख्या है, डेढ़ करीब सवा लाख आप बता रहे हैं कि है, तो आप लोगों का क्या निर्णय है कि क्या?
वही निर्णय टीट फॉर टैट, जो जैसा हम लोगों के साथ किया उसके साथ वैसा ही किया जाए। जमाना और समय यही कहता है।
तो आप लोग सरकार से काफ़ी नाराज़ हैं।
जी बिल्कुल नाराज़ है।
हम लोग पास इतना ही समय था, आप लोग ने हम लोग से बातचीत की gorakhpur न्यूज़ लाइन और ChalChitra Abhiyaan से, तो बहुत बहुत शुक्रिया और धन्यवाद। और ये आज हम लोगों ने बातचीत से समझा है कि पूरे उत्तर प्रदेश में न सिर्फ शिक्षा बल्कि जितने भी विभाग हैं, स्वास्थ्य, इसमें स्कीम वर्कर्स विभिन्न योजनाओं के तहत शिक्षकों की, शिक्षा मित्रों की, प्रेरकों की, अनुदेशकों की, इसी तरह से और भी विभागों में जो नियुक्तियां की गई हैं, एक तो उनको अस्थायी नियुक्तियां नहीं हैं, उनको बहुत ही मामूली मानदेय दिया जाता है, बहुत ही कम समय से भी नहीं दिया जाता है, और इसलिए उनके बीच काफ़ी आक्रोश है, वो सरकार से बहुत नाराज़गी है और लगता है कि ये नाराज़गी सरकार पर भारी पड़ने वाली है। आ, बने रहिए आप लोग ChalChitra Abhiyaan और gorakhpur न्यूज़ लाइन से जुड़े रहें। बहुत बहुत धन्यवाद।